आज का ये संबादाता सम्मेलन जो देश के अंदर इक विमर्ष का विसय और मानिय सर्वोच नियाले में जो विचारन चल रहा है वो नीट परिच्छा का मामला है और आज राष्ट्रे जनता दल का समिच्छा बैठक भी है तो हमारी उम्मीद यह है कि मानिय तो यश्वी यादो इस बात को असपश्ट करें कि प्रीतम से प्रीत क्यों है यह सबाल बड़ा महत्वण है कभी मनी चाहिए कभी प्रीतम चाहिए और सत्ता मिलते ही लूट का छोट जो होता हुआ और मुकीला हो जाता ही लोग का हम यह जानना चाहते हैं कि अभी नीट परिच्छा के मामले में आर्थिक अपराज साखा उसकी जाच कर रही है और स्वता जाच है यह जाच के लिए कोई सक्षम ने आले से या किसी बिपक्ष के लोगों ने कोई आवेदन नहीं दिया हमारी आर्थिक अपराज साखा इयो यू इसकी जब जाच किया तो चौकाने वाली बाते आई है चौकाने वाली बाते यह हैं कि मान्य तेजश्वी यादव जी जो बिपक्ष के नेता हैं उनके आज भी सरकारी आप तो सचिव हैं प्रीतम कुमार और उनके रिष्टेदार हैं सिकंदर यादविंदू और उनका भगिना है उसी परिवार से जुड़ा हुआ है अभिनव कुमार यह सिकंदर जो है नगर विकास विभाग के सिकंदर थे इनके राजबाट में आप मीडिया के लोग जानकर हैरत हो जाईएगा कि यह सिकंदर यादविंदू जो विक्ति है नगर परिशद दानापुर के अध्रक्ष में इनके खिलाफ आवेदन दिया नगर विकास विभाग को कि इनका आचरन सही नहीं है तो इनकी सेवा जल संसादन विभाग में वापस करने का आदेश निर्गत हो गया परंटू मान्य तेजश्वी आदरी यह सेवी नगर विकास विभाग के मंत्री बनते हैं उसकी सेवा वापस कर ली गई पुनह नगर विकास विभाग में कि उन्ही के परिवार के लोग हैं यहीं एने चाइए के गेस्ट हाउस में ठाह रहे थे पतीजा या भागिना को जो हाँ वह जो उन्ही के परिवार के सदस उसको रिष्टेदार रखिए न और इतने महत्पुल जिम्मवारीं को दी गई कि दाना पूर बीटा मसरी का प्रभार दिया गया और एक कनिया वियंता की इतनी अवकात राजितिक रसूख था कि पतना मेट्रो पिलिडिंग पतना महालगर प्रियोजना में बुढको का भी इनको प्रभार दे दिया गया जिसके खिलाप नगर विखास विभाग के प्रणां सचिब ने लिका कि इंकी सेवा मूल विवाग जलसल्साधन विभाग में कर दिया जाए उसकी सेवा नगर विकास विभाग में मानिय तेजस्वी आदो जी के कारिकाल में हुआ और उसको बुढकों तक का प्रभार दिया गया मने अतना बोजात उठाने वाले ही थे कि दाना, पूर, बेटा, मसवड़ी, पत्ना, मेट्र, प्लीडिंग, पत्ना, महा नगर परियोजना में बुढकों का वित्रभार दिया गया इसका मतलब साफ था कि ये सिकंदर थे, नगर विकास विभाग के बहुत रसुखदार थे और इनका निट परिच्छा के मामले में इनके गिरफतारी हुई है अब हमारा सवाल ये है कि मान्य तेजस्वी आदो जी आप हर एक घटना पर बोलते हैं टीट करते हैं दिल्ली में रहते हैं तब टीट करते हैं कलकटा में रहते हैं तब टीट करते हैं लेकिन शिकंदर यद्विंदू के गिरफतारी के बाद आपका ट्यूटर खामोस क्यों आपकी जुमान बंद क्यों है कौन है गुनागार हर मुद्दे पर तो आप बोलते हैं लेकिन ऐसे संबेदंसील मुद्दे जो छात्रों के भविशी के साथ जुड़ा हुआ है उस सवा पर आपके खामोशी का राज क्या है यह बिहार की जंता जानना चाहती है और प्रीतम जो आपके आप सचीन हैं उनके विश्तेदारों की गिरफतारी हो रही है कि आपको अपना नजरिया इस पर अस्पष्ट करना चाहिए और हम यह जानना चाहते हैं पूरे तोर पर मानियों मुख्मंत्री विजय सिन्हा जी ने भी इसको अस्पष्ट्रूप से कहा है कि इने चाई का गेस्ट हाउस कैसे उप्योग में लाया गया इता तमाम मामलों की जाच कराई जा रही है और इस मामले में किसी को बक्सा नही जाए जाएगा अब तो बिहार यह यू ने जो काम किया है केंदर ने भी उसकी रिपोर्ट मांगी है तो यह साफ तो अपर परिलक्षित होता है कि इसमें एक राजनैतिक साजीस के तहद बच्चों के भविस्ष के साथ खिलबाल करने की कोसिस की गई लेकिन कानून के जब खर है राश्च्री जन्तादल का हम यह जरूर जानना चाहते हैं कि तेजश्य यादोजी मोन क्यों है कि विपे देधिया पर शिकंदर म्याटстроस क्या है go प्रीतम के वे इस्तेदार हैं और इतने रसुखदार अगर प्रीतम के बदावलत वो थे कि नगर विकास विधाक के आप माननिय मंत्री थे और उस समय कि इनको बिभिन मसवड़ी नगर परशद का बुटा और दानाप नगर परशद का इनको प्रभार दिया गया और फिर बुड़कों का भी प्रभार दिया गया प्रणाज सची ने इनकी सेवा वापस करने की बात कही थी तो यह सीधे तोर पर बताता है कि नगर विकास विभाग के जब आप मंत्री थे तो ऐसे ब्रश्ट लोगों को राजनेतिक संग्रक्षन दे करके एक कनिया वियंता को इतना रसुखदार बनाया गया जिसकी गिरफतारी निट जैसे संबेदंसील मामले में हुई है और साथी साथ हम यही आपसे अनुवेट करेंगे कि तेजश्ट्र यादर्य जिवान खोले आप प्रीतम से रिस्ता उसका क्या है और यह तीन लेयर का मामला है प्रीतम आप सचिन हो गए सिकंदर याद विंदू उनके परिजन हो गए और उसके बाद अभी नहों अनुराग अनुराग तो यह तीनों का क्या संबंद है अने नासरे संबंद है इसलिए हमारी उम्मीद है कि तेजश्ट्र यादो समिच्छा बैठक में जरूर इस बात पर भी अपना मंतब रखेंगे है अधन्यवाद कि आप है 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 आज अनुर्ट डेस्ट्र रहा है इस तरह कि अमनुर्ट कि पर बिल्कुल राष्ट्र जनता दलकूर यह मस प्रस्ट करने के लिए कि रहे है कि क्या तेजश्वी आदो जी के प्राइबेट सेक्रेट्र प्रितम है क्या कि यह सुयादो कि प्रॉइट सेक्रेटरी प्रितम के रिष्टेदार सिकंदर याद वंदू है क्या यह सभी है कि जल संसाधन विभाग में सिकंदर याद विंदू की सेवा वापस करने का प्रधाल सैचिव ने आदेश दिया था उस आदेश को निवास्थ करके आखिर वह कौन अज्यात काकट थी उसके पास कि पुना जिस पर आरोप दानापुर नगर परशद के चेर्मेन ने लगाया जिसके आलोग में पधान सचिव ने कारवाई किया पुना उनको नगर विकास विभाग में कैसे लाया गया और लाया गया तुनको मसवरी दानापूर बेट खुका मसवरी का प्रवार आपदे रहे हैं मेटों का प्रवार चाहिए पीट करी ना हEMAँ तो जाप जय आज की प्रक्रिया तो चल लोई है जेल भी गए हैं लेकिन एका जो संबंद है राजनेतिक संबंद है रसूख जो है रसूख परहाने में आपके बली भूमिका है जब आप नगर्मिकास मंत्री बनते तभी यह सारी सुभधाय इनको मिलती है कि आई डॉकुमेंटरी फैक्ट है इसको कहा ही इनोर करिया इसलिए राष्टियर जन्तादल को यह अनुवेद करना चाहिए समिछा बैठक में है कि हमारे नेता पर आरोप आपके नेता पर आरोप है इसलिए वह असपष्ट करें अब इसके बारे मावचारी ज्यानकारी लेकिन कब तक कहां तक बचियेगा सीसी टीवी कैमरा से लेकिस सब कुछ रहता है अब बैज्यानी का नुसम्हान का दर्ड है को रिजिस्टर लेके गाग हो जाएगा कानून का जवला कर्द हो जाईगा